Hello friends, welcome to our channel physics point by Ravinder. जैसा कि आप जानते हैं कि प्रीवियस क्लास में हमने ब्लोच थ्योरम को डिस्कस किया था, जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण था। आज की जो क्लास है इसमें हम bloch electron का वेग या हिंदी में कहें तो bloch electron का वेग कितना होगा उसको हम डिस्कस करेंगे। और bloch electron के वेग को डिस्कस करने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और हमारे द्वारा जो वीडियोज़ या वीडियो लेक्चर जो बनाए जा रहे हैं उनका बेनिफिट उठाने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके उनका बेनिफिट उठा सकते हैं। जैसा कि हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि हमने बीएससी थर्ड ईयर का ही एक अन्य पेपर है न्यूक्लियर एंड पार्टिकल फिजिक्स, उसकी भी लगभग तीन यूनिट अपलोड कर दे कर रखी हैं। इसके अलावा भी मैकेनिक्स हो, फर्स्ट ईयर के पेपर हो, चाहे बीएससी सेकेंड ईयर इलेक्ट्रॉनिक्स हो, इसके भी हमने बहुत से वीडियोज़ अपलोड किए हुए हैं, तो आप उनको आप बेनिफिट उठा सकते हैं या अपने कोई फ्रेंड्स हों उनको आप सजेस्ट कर सकते हैं। तो आज की जो क्लास है उसमें हम डिस्कस करेंगे bloch electron का वेग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि bloch electron होता क्या है। तो bloch electron क्या होता है कि किसी क्रिस्टल में गतिशील मुफ्त इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसा पोटेंशियल फील करता है या कैसा विभव अनुभव करता है, वो आवर्ती विभव अनुभव करता है। मतलब कोई भी क्रिस्टल है उसमें कोई इलेक्ट्रॉन गतिशील है, मुक्त इलेक्ट्रॉन है, तो वो पीरियोडिक पोटेंशियल फील करेगा या अनुभव करेगा। और पीरियोडिक पोटेंशियल क्या होता है, V R vector plus T vector बराबर वी आर वेक्टर. मतलब एक डेफिनेट इंटरवल के बाद में अपनी वैल्यू को रिपीट करे, ऐसा पोटेंशियल क्या कहलाता है, पीरियोडिक पोटेंशियल कहलाता है। और यह जो इलेक्ट्रॉन है जो पीरियोडिक पोटेंशियल को फील करता है या अनुभव करता है उसे हम क्या कहते हैं, bloch electron कहते हैं या ब्लोच इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अब देखो क्वांटम यांत्रिकी के सिद्धांत के अनुसार bloch electron का जो वेग है इससे संबंधित द्रव तरंगों के समूह वेग के बराबर होता है। मतलब जो द्रव जो तरंगे हैं उनकी जो ग्रुप वेलोसिटी है उसके बराबर ही क्या होता है, bloch electron का वेग होता है। और तो आपने क्वांटम में जब आपने वेव्स पढ़ी होंगी तब भी आपने ये देखा होगा कि जो ग्रुप वेलोसिटी होती है ना वो होती है d omega upon d K. तो के क्या है यहाँ पे, वेव वेक्टर। और जबकि जो फेज वेलोसिटी होती है ओमेगा अपॉन के होती है, उसको बोलते हैं वीपी, और ये होता है ग्रुप वेलोसिटी होती है डी ओमेगा अपॉन डी के, ये हो गई ग्रुप वेलोसिटी। अब देखो क्वांटम यांत्रिकी में किसी भी कण की जो ऊर्जा होती है ई बराबर एच न्यू द्वारा दे, देते हैं, क्योंकि वहाँ पे हम फोटोन का कॉन्सेप्ट लेते हैं। अब देखो हम क्या करना है, इसको ओमेगा की कोणीय आवृत्ति बनानी है। न्यू क्या है, क्या है, रेखीय आवृत्ति है या लीनियर फ्रीक्वेंसी है। हमको क्या बनाना है, कोणीय आवृत्ति बनानी है। तो हम क्या करेंगे, एच को तो ऐसे कैसे रहेंगे रखेंगे और टू पाई से गुणा करेंगे और टू पाई, टू पाई का भाग देंगे और टू पाई से गुणा करेंगे। तो देखो टू पाई एफ ये क्या होता है, कोणीय आवृत्ति तो होती है ओमेगा। तो देखो एच अपॉन टू पाई तो क्या हो गया, एच क्रॉस हो गया। एच क्रॉस बराबर क्या होता है, एच अपॉन टू पाई तो होता है। और टू पाई न्यू या टू पाई एफ जो है ये क्या हो गया, ओमेगा हो गया। तो ई बराबर क्या हो गया, एच क्रॉस ओमेगा। ई बराबर क्या हो गया, एच क्रॉस ओमेगा। अब देखो हमें ये जो ग्रुप वेलोसिटी होगी द्रव्य तरंगों की, वही क्या होगी, bloch electron का वेग होगी। ये हमने परिभाषा बताई आपको। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर वाली जो समीकरण है इसका के के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो डी ई बाई डी के बराबर H cross D omega by D K, क्योंकि एच क्रॉस तो कांस्टेंट है, ओमेगा के करेंगे के के रेस्पेक्ट में तो क्या हो जाएगा, D omega upon D K। और अब डी ओमेगा अपॉन डी के ही चाहिए, तो डी ओमेगा अपॉन डी के बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा H cross D E upon D K। तो ये क्या है, ग्रुप वेलोसिटी है द्रव्य तरंगों की, और यही क्या होता है, bloch electron का वेग होता है। तो bloch electron का जो वेग होता है one upon H cross D upon D K हो गया। तो बहुत ही आसान सी यहाँ पे कैलकुलेशन हमने यूज़ की है, जो आपको उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ में आ रही है। तो bloch electron का जो ये जो वेग है केवल सिंगल फेज स्पेस में है, मतलब या कैसे वन डायमेंशन में है। तो ये कह सकते हैं कि यह समीकरण एक विमीय जालक में bloch electron को वेग को क्या करती है, व्यक्त करती है। मतलब अगर आपका लीनियर लैटिस है तो उस कंडीशन में तो आप bloch electron का जो वेग है इस फॉर्मूले के द्वारा निकाल सकते हैं। अब इसी फॉर्मूले को हम जनरलाइज करेंगे थ्री डायमेंशन के लिए। तो इसी प्रकार त्रिविमीय जालक जो होगा उसमें bloch electron का जो वेग होगा वो कितना होगा, जैसे ये we x एक विमीय हो गया तो ऐसे ही V Y V Z V ऐसे हो जाएगा। तो त्रिविमीय जालक वी वेक्टर बराबर V X I cap V Y J cap V Z K cap. जैसे यहाँ पे वी एक्स इक्वल्स टू हम फॉर एग्जांपल मान लेते हैं one upon H cross D E upon D K X I cap, और वी वाई इक्वल्स टू हो जाएगा D one upon H cross D E upon del E upon del K Y J cap, और वी जेड इक्वल्स टू क्या हो जाएगा one upon H cross del E बटे डेल के जेड के कैप। तो देखो ये चीज़ें हो गई, वी एक्स वी आई और वी जेड की वैल्यू हमने रख दी। अब देखो यहाँ पे वी वेक्टर बराबर ये वैल्यू उसी उसी में सब्सटीट्यूट करेंगे, V X I cap, V Z, V Y J cap और वी जेड के कैप में। तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा one upon h cross del E upon del k x i cap, del E upon del k y j cap, del E upon del k z k cap, ये तीन वैल्यू हमें मिल जाएंगी। अब देखो वन अपॉन एच क्रॉस तो पहले से ही कॉमन चल रहा है, तो ई को हम यहाँ पे बाहर ले लेते हैं एक बार। और ये जो है देखो आपने ग्रेडियंट पढ़ा होगा, डेल बराबर इसको बोलते हैं del, del operator, del by del x i cap. देखिए यहाँ पे वेव वेक्टर के लिए आ रहा है, तो है तो ये डेल ही, डेल ऑपरेटर ही है, लेकिन इसके सफिक्स में हम लगा देंगे के, ताकि हमें पता चल जाएगा कि हम फेज स्पेस की बात कर रहे हैं, सॉरी हम मोमेंटम स्पेस की बात कर रहे हैं। फेज स्पेस में तो ये के वो नहीं लगाएंगे, डायरेक्ट कर देंगे। तो वी वेक्टर बराबर क्या होगा, वन अपॉन एच क्रॉस, ये हो गया डेल, डेल के मतलब हम मोमेंटम स्पेस की बात कर रहे हैं, और ई ऐसे कैसे। तो ये जो समीकरण है ये त्रिविमीय जालक के अंदर bloch electron के वेगों का क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। तो ये अतः के समष्टि मतलब के फेज स्पेस में bloch electron का जो वेग है, वेग है ऊर्जा की प्रवणता डेल के के क्या होता है, समानुपाती होता है। ये बात आप लिख दोगे। नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें हम क्या डिस्कस करेंगे, क्रोनिग पेनी मॉडल। ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले हम इसी को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया है कि कोई भी क्रिस्टल है उसमें इलेक्ट्रॉन जो है गतिशील है तो वो कैसा पोटेंशियल फील करता है, आवर्ती विभव फील करता है। इसीलिए क्रिस्टल में जो गतिशील जो इलेक्ट्रॉन होगा जो पीरियोडिक पोटेंशियल फील करता है उसको हम क्या कहते हैं, bloch electron कहते हैं। अब bloch electron का जो वेग होगा वो द्रव तरंगों के वेग के समूह के बराबर होगा क्रिस्टल के अंदर। तो ये इस फॉर्मूले से वी जी बराबर डी ओमेगा अपॉन डी के होता है। फिर हमने कैसे एनर्जी को जो लीनियर फ्रीक्वेंसी के टर्म में थी उसको हमने कोणीय आवृत्ति में बदल लिया। फिर हमने डी ओमेगा अपॉन डी के चाहिए था तो हमने क्या किया, इसको के के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया और डी ओमेगा अपॉन डी के हमें यहाँ पे मिल गया। यहाँ पे मिल गया तो बाकी टर्म को इसके बटे में लेके जाएंगे तो one upon h cross D upon D K हो गया। ये वन डायमेंशनल का वन डायमेंशनल लैटिस के लिए क्या है, bloch electron का वेग है। तो थ्री डायमेंशनल के लिए हम क्या कर देंगे, bloch electron का जो वेग होगा वो ये आ जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको जो हमारे द्वारा जो वीडियो पढ़ाया गया है ये आपको अच्छा समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और अधिक से अधिक जो बच्चे हैं वो इस चीज़ का बेनिफिट ले सकें और हमसे जुड़ सकें।
तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।